Welcome to my channel rjvegkitchen। आज हम बनाने वाले हैं गाजर और मूली का बहुत ही टेस्टी अचार। साथ में हम उसमें मटर भी ऐड करेंगे। सालों साल चलने वाला अचार है। पूरी रेसिपी देखिएगा और हम इसे इंस्टेंटली बनाकर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़ी साइज की मूली ले ली और 4-5 छोटे गाजर ले लिए। उनको मैं इस तरीके से धो के कट कर लूँगी। अब मैंने यहाँ पर छील ली है। अब एक मिक्सिंग बाउल में गाजर और मूली हम ऐड करेंगे और उसके बाद हमें उसमें डाल देना है 1 चम्मच नमक। नमक पूरे में फैला लेंगे और फिर गाजर मूली को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है किसी स्पून की हेल्प से या आप हाथ की हेल्प से भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स करके ले लिया है। अब हम इसे ढककर छोड़ देंगे 4 से 5 घंटे के लिए। देखिए 4 से 5 घंटे हो गए हैं और मैंने इसके ढक्कन को ओपन कर दिया है। अब एक कॉटन के कपड़े में हम इस तरीके से इसे निकाल के फैला देंगे। देखिए कितना पानी नीचे से हुआ है। ये सारा का सारा पानी गाजर और मूली का ही है। पानी को निकाल देंगे और गाजर मूली को हमने अच्छे से फैला के ले लिया है और मटर भी धो के ले लिए। तो इसी के कोने पे मैं मटर को भी इस तरीके से फैला देती हूँ ताकि थोड़ा भी मॉइस्चर ना रहे। तो आधे से 1 घंटे बाद देखिए अच्छे से इसका सारा मॉइस्चर निकल गया है। अब मैं ले लिए कढ़ाई, उसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल और उसको धीमी आंच पे गर्म होने के लिए छोड़ दूंगी। अब एक यहाँ पर ग्राइंडर लिया मैंने, उसमें 1 टेबल स्पून धनिया दाना, 1 टेबल स्पून जीरा दाना, 1 टेबल स्पून पीली सरसों और 1 टेबल स्पून काली सरसों ले रही हूँ, 1 टेबल स्पून कलौंजी, 1 टेबल स्पून काला नमक, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1/4 चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा सफ़ेद नमक और यहाँ पर मैंने मेथी के दाने ऐड कर दिए हैं। अब मैं ग्राइंड कर लूँगी इनको सभी। यहाँ पर मैंने दरदरा ही ग्राइंड करा है, बहुत ज़्यादा बारीक हमें ग्राइंड नहीं करना है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसे दरदरा ग्राइंड करा है। इसका टेक्सचर कुछ इस तरीके से है। ऐसा ही हमें इसका दरदरा टेक्सचर चाहिए। ऑयल को हमने गर्म करने रख दिया था। अब सारे के सारे मसाले हम इसमें डाल देते हैं जो हमने अभी ग्राइंड करके तैयार किए हुए थे। अगर आप इसे और कलरफुल चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च और ऐड कर सकते हैं। देखिए मैंने सारे मसाले डाल दिए हैं। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो है, हाई फ्लेम नहीं करेंगे, नहीं तो हमारे मसाले जल सकते हैं। अब लो फ्लेम पे ही हमें मसालों को इस तरीके से मिक्स करना है और हल्का सा मसालों को पका लेना है। मसाले हल्के से पक गए हैं। अब इस कंडीशन पे हमें इसमें डालना है 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, अच्छा कलर आ जाएगा। और 1 चम्मच में डाल रही हूँ तीखी वाली मिर्च। तो यहाँ पर मैंने और डाल दिया और अच्छे से इसे मिक्स कर दूंगी। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसमें गाजर और मूली भी ऐड कर देनी है। सारी की सारी गाजर मूली ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। लगभग 5 मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे और उसके बाद उसमें मटर भी डाल देंगे और मटर को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करेंगे। तो लो फ्लेम पे हमें फिर से इसे पकाना है 10 से 12 मिनट के लिए। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी सौंफ।
बिल्कुल फ्रेश सौंफ है। और सौंफ को भी अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। सौंफ मैंने पहले ऐड नहीं करी थी क्योंकि सौंफ मैं बाद में ही ऐड करूँगी तो उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा हमारे अचार में। आप चाहे तो सौंफ की क्वांटिटी इसमें और ऐड कर सकते हैं। अब इसे हमें धीमी फ्लेम पे 5 से 7 मिनट के लिए कुक करना है। 10-12 मिनट बाद हमें फिर से गैस की फ्लेम को हाई कर लेना है अब। और देखिए सारे मसालों की कोटिंग बहुत अच्छे से हुई है गाजर, मूली और मटर में। अब हमें इसमें डालना है 1/4 कप विनेगर, या आप नींबू का जूस भी डाल सकते हैं। और इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को कर दीजिए ऑफ। तो देखिए यहाँ पर हमारा सुपर डुपर टेस्टी अचार बनके तैयार हो गया है। अब हमें इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। अचार ठंडा हो गया है। अब हम उसे कांच के या प्लास्टिक के कंटेनर में इस तरीके से फिल कर देंगे। पूरा अचार फिल करने के बाद हमें उसमें थोड़ा सा और सरसों का ऑयल डालना होगा, जिससे वो और लंबे टाइम तक चल सकता है। अब इस अचार को हम इंस्टेंटली यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी अचार की रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए, वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।